ट्यूसडे मॉर्निंग की शुरुआत सभी के लिए एक शॉकिंग खबर से हुई। govinda के हाथ से उन्हीं की Pistol गिर गई और उन्होंने खुद को उससे जख्मी कर लिया। Pistol से गोली निकली और govinda के पैर में लग गई। अब उस गोली की तस्वीर भी सामने आई है और सारी डिटेल्स सामने आई है। जिस वक्त govinda के साथ ये हादसा हुआ, उस वक्त govinda के साथ उनकी बीवी नहीं थी, उनकी बीवी कोलकाता में थी। govinda के साथ सिर्फ उनका एक गार्ड था जो मुंबई पुलिस की प्रोटेक्शन ब्रांच की तरफ से दिया गया था। govinda अपनी पैकिंग कर रहे थे, छह बजे की कोलकाता के लिए फ्लाइट पकड़नी थी। इसी दौरान वो अपनी Pistol को केस में रख रहे थे। बताया जा रहा है कि Pistol में छह गोलियां लोडेड थी और ये Pistol थोड़ा पुराना हो गया था। govinda को नई Pistol के लिए अप्लाई भी करना था, लेकिन उससे पहले ही इस Pistol से मिसफायर हो गया। govinda जिस वक्त केस में Pistol को रखकर अपने कबर्ड में रख रहे थे, तभी उनके हाथ से वो Pistol छूट गई और उसमें से एक गोली मिसफायर हो गई। पुलिस के मुताबिक उस Pistol के लॉक का एक छोटा सा हिस्सा टूटा हुआ था। फिलहाल govinda के पैर से गोली निकाल दी गई है। गोली की तस्वीर भी hospital से सामने आई है जो govinda के पैर से निकाली गई है। रिपोर्ट्स के मुताबिक govinda के पैर के अंगूठे में ये गोली लगी है। इनिशियल रिपोर्ट्स आई थी कि उनके थाई पर गोली लगी है, लेकिन डॉक्टर्स और परिवार वालों ने ये क्लियर किया है कि घुटने के नीचे उन्हें गोली लगी है। govinda फिलहाल रिकवर कर रहे हैं और उनकी वाइफ sunita कोलकाता से उनके पास पहुंचने के लिए निकल चुकी है।